हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल टारगेट Govt Post में। देखिए, बात करेंगे यूपी बीएड एंट्रेंस को लेकर के राउंड फर्स्ट के जो चार चरण वाली काउंसलिंग की प्रक्रिया होनी है, जिसमें पहले चरण की काउंसलिंग की प्रक्रिया कंप्लीट हो जाएगी आपकी 28 नवंबर को। तो दोस्तों, बहुत सारी समस्याएँ आप लोग क्रिएट कर लेते हो। कौन सी ऐसी समस्याएँ हैं जो कि आप खुद क्रिएट कर लेते हो? आपको ये चीज़ ध्यान रखना है। हालाँकि फेज़ फर्स्ट में बहुत कम लोगों ने वो गलती करी, लेकिन गलतियाँ हुई। फेज़ सेकंड वाले जितने भी स्टूडेंट इस वीडियो को वॉच कर रहे हैं, जो आपके मिलने वाले हैं उन तक भी शेयर करें। आवश्यक सूचना आप लोग के लिए ये है कि आपको कई सारी गलतियाँ जो कि मैं यहाँ पर बताने वाला हूँ वो आपको यहाँ पर नोटिस करनी है और वो गलतियाँ नहीं करनी है। तो पहले हम यहाँ पर बात करेंगे फेज़ फर्स्ट को लेकर के, जो एक से लेकर के पचास हज़ार स्टेट रैंक वाले स्टूडेंट हैं जिन्होंने कॉलेज लॉक किया बट उनको कॉलेज नहीं मिला। मैंने ये देखा है, बहुत सारी कमेंट आई हैं जिन्होंने maximum number of college lock किए हैं उनको कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है। उनकी रैंक अच्छी है फिर भी अलॉट नहीं हुआ है, कहीं ना कहीं कोई रीज़न होगा। चलिए, तो पहले यहाँ पर देखिए बात करेंगे जिनको कॉलेज नहीं मिला है उन्हें कॉलेज चाहिए होगा या फिर उन्हें अपनी फ़ीस रिफंड चाहिए होगी। जो एडवांस कॉलेज फ़ीस थी, आप सभी जानते हैं कि आपकी पाँच हज़ार एडवांस कॉलेज फ़ीस लगी हुई थी। तो पहले हम लोग यहाँ पर चलेंगे आपके शेड्यूल में। शेड्यूल में आपको ये जानकारी मिलेगी कि जो आप कॉलेज <clears throat> फिर से चाहते हैं, जिनको कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है और जिनकी फ़ीस रिफ़ंड होनी है, उन्हें कॉलेज अब रीचॉइस नहीं करने हैं, फिर से कॉलेज लॉक नहीं करने हैं, तो फ़ीस कब तक रिफ़ंड हो जाएगी ये पहले समझें। तो दोस्तों शेड्यूल में आ चुके हैं। 19 नवंबर से आपका जो है काउंसलिंग का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया था। पूरी प्रक्रिया जो है आपकी 27 तक होनी है और 28 से आपका रीकाउंसलिंग का ऑप्शन आ, आ जाएगा आपके लॉगिन पेज पे। अगर आपका अभी तक रीकाउंसलिंग का ऑप्शन नहीं आया है, जिनको कॉलेज नहीं मिला है उनको उनको एक मैसेज मिल रहा होगा कि रीकाउंसलिंग का ऑप्शन उनके में आएगा, ठीक है ना। अच्छा, तो ये 27 तक आपका जो है सीट अलॉटमेंट का जो लेटर है वो 27 तक आप डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद अट्ठाईस सत्ताईस तक क्या डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपने लॉगिन किया है तो उसमें विद इन थ्री डेज़ में उसको डाउनलोड करना है और with in three three days में जो है ना पेमेंट करनी है। पेमेंट करने के बाद में मतलब पहले समय क्या था, पहले समय मिलता था एक सप्ताह का, ठीक है ना, छः से सात दिन का समय देते थे, लेकिन जब नई से नई गाइडलाइंस आई तो उसमें सीधे विद इन थ्री डेज़ कर दिया गया है। तो तीन दिन का समय मिलेगा, आप जाकर के अपना एडमिशन ले लेंगे। तो हम ये बात नहीं करने वाले, हम बात ये करने वाले हैं कि आपको कॉलेज नहीं मिला है तो करना क्या है। करना ये है, कुछ नहीं करना होगा, रीकाउंसलिंग का ऑप्शन आएगा, उसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन भी फिर से नहीं करना, सात सौ पचास रुपये फिर से पे नहीं कर रहे हैं, आपका पाँच हज़ार एडवांस कॉलेज फीस सबमिट है, ठीक है। तो रीकाउंसलिंग का जब ऑप्शन आएगा तो रीकाउंसलिंग आपको करनी है, लेकिन आपको ये ध्यान देना है गलती नहीं करनी। गलती क्या नहीं करनी है आपको, कि आप पहले से लिस्ट बना लेंगे कि आपको किस कॉलेज में एडमिशन लेना है। प्राइवेट कॉलेज मिलेगा ये तो कंफर्म है, जिनकी रैंक अच्छी है उनको चांस है कि गवर्नमेंट कॉलेज मिल सकता है। हाँ, ये है कि आरक्षण वगैरह मिल रहा है तो उनको एक बार देख लेना चाहिए कि मैंने जो कॉलेज की अवेलेबल लिस्ट अवेलेबल वाला जो चार्ट है, पेज है, वहाँ पर जा कर के आप अपना देख लें कि कौन-कौन सा कॉलेज है जिसमें आपकी सीट खाली है, ठीक है, आपकी स्ट्रीम वाली। ऐसा नहीं कि आप देख लिए कि हाँ सीट खाली है आपकी कैटेगरी से और आपने उसको लॉक कर दिया। आप ये देखो कि आप किस वर्ग से हो, आप किस स्ट्रीम से हो, आप साइंस से हो, कॉमर्स से हो, एग्रीकल्चर से हो, आपकी सीट खाली है या नहीं खाली है, ठीक है। तो वहाँ पर स्ट्रीम भी शो करेगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। तो 28 से आपका जो है ना काउंस-, री काउंसलिंग का ऑप्शन आ जाएगा। अगर नहीं आता है तो हो सकता है कि सत्ताईस, सत्ताईस को तो नहीं आएगा मेरे ख्याल से, लेकिन 28 को आपका जो है ना ऑप्शन आ जाएगा। अच्छा, इनका भी चॉइस फिलिंग और इनका भी चॉइस फिलिंग आपके साथ में ही चलेगा, ठीक है ना। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, तो ये गलती नहीं करनी जो मैंने आपको अभी बताई, ठीक है। अच्छा, जिनका फीस रिफंड होना है पाँच हज़ार रुपये, तो कब तक रिफंड हो जाएगा? भाई देखो, इस बार क्या है ना कि पहले की अपेक्षा, पहले क्या है ना बहुत समय लग गया था, किसी किसी का जो ना पूरी काउंसलिंग हो गई थी, काउंसलिंग के बाद में 10 दिन 15 दिन बाद पैसा जो उनके अकाउंट में रिफंड हुआ था जिनको कॉलेज नहीं मिला था, ठीक है ना। तो ये चीज़ आपको ध्यान देनी है। और फेज सेकंड वाले पूरी वीडियो एंड तक वॉच करें, क्योंकि आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात बताने वाले हैं जो कि आप गलती ना करें, नहीं तो बाद में परेशानी आपको हो सकती है, क्योंकि पैसा फ्री में नहीं आता, बहुत मेहनत से मिलता है, ठीक है। तो आप जो जिनको फ़ीस रिफ़ंड चाहिए, फ़ीस रिफ़ंड वाले जो स्टूडेंट हैं जिनको कॉलेज एक्सेप्ट नहीं करना है, कॉलेज एक्सेप्ट अगर कर लेते हैं तो बैलेंस फ़ीस अगर आप पे नहीं करते हैं तो आपका, मैं अभी नोटिफिकेशन भी आपको दिखाऊंगा, ठीक है ना, मैं ऐसा ही नहीं बोल रहा हूँ हवा में। तो इसमें आपको जो है ना समय, समय लग जाएगा कम से कम छः दिन का, विद इन सिक्स डेज़ में आपका जो है ना जैसा बोला गया यूनिवर्सिटी की तरफ से, जैसे कि मैं आपको पहले एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखा चुका था, उसमें विद इन सिक्स डेज़ में आपका जो है ना within seven days six days में आपका अकाउंट में आपका पैसा रिफंड होना था, ठीक है ना। चलिए अब हम लोग चलेंगे, अब बात यहाँ पर देखिए राउंड फर्स्ट में फेज सेकंड वालों स्टूडेंट स्टूडेंट की करेंगे। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने बिना सोचे समझे कॉलेज को भी लॉक कर दिया है। भैया आप पहले ये देख लो कि आप किस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हो, पहले आप उसकी लिस्ट बना लो एक बार। लिस्ट बना के एक सिस्टमेटिक ढंग से अगर काम करोगे तो आपको बाद में गलती का सामना नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर अभी तक किसी ने कॉलेज फिलिंग नहीं की है, उसको करना है, तो आप पहले जो मैंने कॉलेज लिस्ट दी हुई थी उसमें आप अपने कॉलेज छांट लो, ठीक है। अगर सरकारी कॉलेज चाहिए तो सरकारी कॉलेज के लिए भी मैंने अवेलेबल सीट वाला चार्ट दिया हुआ था, उसमें देख लो। अभी लेटेस्ट में आपको दिखाएगा कि कितनी सीटें बची हुई हैं, कहाँ कहाँ पर बची हैं। हालांकि प्राइवेट में आपको सीट मिल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं होगी, गवर्नमेंट की सीटें बहुत कम खाली हैं।
तो वो देख लेना, ठीक है, लिस्ट बना लेना कहाँ कहाँ पर आपको कौन कौन सा जो सीट है वो मिलना है, और फिर उसके बाद में आप उसको देखने के बाद, सेलेक्ट करने के बाद, सेव करने के बाद उसको आप आराम से लॉक करें, समझने के बाद में, गलती ना करें भाई, ठीक है, क्योंकि फिर आपका फ़ीस फंसने का चांसेस हो जाता है, ठीक है, फिर आप परेशान होते हैं मेरा फ़ीस रिफंड नहीं हुआ, रिफंड नहीं हुआ, ठीक है। अच्छा, तो अब क्या है ना कि ये गलती आपको नहीं करनी है, कॉलेज लॉक में दिक्कत नहीं आनी चाहिए, ठीक है। और फ़ीस रिफ़ंड में आप पहले समझ लिए कि यहाँ पर मैंने आपको जो फेस फर्स्ट वालों को बताया कि आपको अगर धोखे से कोई कॉलेज ऐसा अलॉट हो जाता है जो आपको नहीं चाहिए था और वो अलॉट हो गया, या अब आपका मूड चेंज हो गया, आपको उसमें एडमिशन कॉलेज में नहीं लेना, वो सीट आपको रिजेक्ट करनी है, तो आप उसको एक्सेप्ट ना करें। जो एक्सेप्ट वाला ऑप्शन आ रहा है एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो वो आपको कॉलेज नहीं मिलेगा। जब नहीं मिलेगा तो फिर आपका जो है ना बैलेंस फ़ीस वाला कोई ऑप्शन नहीं आएगा। बैलेंस फ़ीस वाला अगर ऑप्शन आता है, आप बैलेंस फ़ीस नहीं पे करते हो तो फिर आपका जो पाँच हज़ार रुपये है वो रिफ़ंड नहीं होगा। जैसा कि ये पहले का गाइडलाइंस है, ये पहले का गाइडलाइंस है, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं था कि आ, अगर आपको कॉलेज नहीं मिलता है तो आपका पाँच हज़ार रुपये आपका जो है ना वो रिफ़ंड होना था आपके अकाउंट में, ठीक है। लेकिन जो अब की गाइडलाइंस है दोस्तों, ये जो नई गाइडलाइंस है जो 19 नवंबर को ही जारी की गई थी, इसमें साफ-साफ यहाँ पर देखिए दिया गया है। फीस को लेकर के अगर आप देखेंगे तो ये नया एक ऑप्शन ऐड किया गया, if the candidate is allotted a seat but he does not submit balance fees, ठीक है, the advance college fees will not be refund, ठीक है, साफ साफ यहाँ पर दिया है। तो ये जो राउंड फर्स्ट वाले हैं, सेकंड फेज वाले, उनको ये गलती नहीं करनी है, ठीक है। वही कॉलेज आप लॉक करें जो आपको चाहिए हो, ठीक है। मान लीजिए एक कॉलेज ऐसा है जो कि आपके नियरेस्ट है, आपके पास में है, वही आपको चाहिए, तो एक ही कॉलेज आप लॉक करें, बाकी के ना करें, ठीक है। अगर आपको लगता है नहीं बीएड करना चाहिए, हमें पास वाला नहीं मिलता, हमें दूर वाला मिल जाए, मतलब जो आपके पास में हो जिसमें आप एडमिशन ले सको, आपको बाद में दिक्कत ना हो कि आप फिर बाद में अपना डिसीजन बदलो कि नहीं हमें ये कॉलेज नहीं चाहिए, या फिर आप उसको एक्सेप्ट कर लो, बाद में फिर आप बोलो कि नहीं इसमें बैलेंस फीस पे नहीं करेंगे, क्योंकि बैलेंस फीस अब आप पे करेंगे तो छियालीस हज़ार दो सौ पचास रुपये आपको पे करना पड़ेगा ऑनलाइन, ठीक है। तो उम्मीद है आपको कई सारी बातें समझ में आ गई होंगी। तो दोस्तों ये सारी गलतियां आपको नहीं करनी है। वीडियो अगर आपको समझ आया है तो वीडियो को लाइक करके जरूर जाएं, अगर आप तक अभी तक आपने एंड तक वॉच किया है, और इसको शेयर जरूर करें। धन्यवाद वीडियो के लिए, आपका दिन शुभ हो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।